हमारे KBC ground audition season 15 वाले हैं। और इसी कड़ी में साथियों, आप जैसा कि जानते हैं कि हमें ग्राउंड ऑडिशन में अपने साथ कुछ डॉक्यूमेंट्स भी लेके जाने होंगे ताकि हम अपना कैंडिडेचर जो है कंफर्म वहाँ पे करा सकें। तो सबसे पहला आप जानते हैं नंबर वन जो डॉक्यूमेंट हमें चाहिए, सबसे पहला अपना नेम प्रूफ के लिए चाहिए, दूसरा हमें अपने एड्रेस प्रूफ के लिए, और तीसरा जिस भी नंबर से हमने रजिस्टर किया था उस फ़ोन की या उस कह सकते हैं उस सिम की हमें जो है फ़ोन का बिल भी चाहिए होगा साथ ही साथ। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह से आप जियो, वोडाफोन आइडिया यानी कि वी, एयरटेल और बीएसएनएल इन चारों ही सिम का बिल किस तरह से निकाल सकते हैं और ये बिल एक्चुअल में होता क्या है, क्यों इसकी ज़रूरत पड़ती है और क्या अगर आपका जो सिम है वो आपकी किसी फैमिली मेम्बर या फ्रेंड के नाम पर है तो क्या आप उसे ले जा सकते हैं या फिर आपको उसको अपने नाम के ऊपर पोर्ट कराना पड़ेगा। तो सारी चीज़ों के बारे में साथियों डिटेल में डिस्कस करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल साथियों, अगर हम बात करें इस फ़ोन बिल की या कह सकते हैं से सिम बिल भी, तो साथियों जैसे कि आप जानते हैं जिस भी नंबर से आपने रजिस्टर्ड किया था और आपको ग्राउंड ऑडिशन की कॉल आई थी, उसी नंबर का आपको फ़ोन बिल लेकर के जाना होता है। फ़ोन बिल लेके जाने का यहाँ पर महत्व ये होता है कि इससे ये पता चलता है कि ये आपका ही नंबर था और फ़ोन बिल के अंदर क्योंकि आप ज़्यादातर जो हमारे साथी हैं वो प्रीपेड का यूज़ करते हैं, तो प्रीपेड में जनरली हम बिल का यूज़ नहीं करते हैं, हालांकि पोस्ट पेड में हम सभी को मिल जाता है। तो आप जैसे कि जानते हैं पोस्ट पेड जो बिल होता है उसमें हमारा जिसको जिसको भी हमने कॉल किया था या जितना जितना भी हमने जो बैलेंस यूज़ किया है उस चीज़ के बारे में सारी डिटेल डिस्कस की गई होती है उस बिल के अंदर। एग्जैक्टली सेम प्रीपेड बिल में भी यही होता है, या कह सकते हैं जो हमें चाहिए होगा कि हमारे जितने भी हमने नंबर पे कॉल की है, हमारा नेम, एड्रेस, हमारा फ़ोन नंबर सब कुछ उसके अंदर लिखा होता है और कितना कितना हमने रिचार्ज कराया होता है सारी चीज़ों के बारे में वहाँ पे डिटेल में बताया होता है। तो इसीलिए अगर वो हम निकाल के ले जाते हैं अपने साथ तो उससे केबीसी की टीम को पता चलेगा कि हाँ भाई ये आपका ही नंबर है। साथियों इसके साथ साथ आप बिल ले जाने के साथ साथ अपना जो नम, मोबाइल नंबर का ये सिम है इसको भी ग्राउंड ऑडिशन के स्थल पर यानी कि वेन्यू के ऊपर भी ज़रूर से लेकर के जाइएगा, इसको मत भूलिएगा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब बात कर लेते हैं कि आपको किस तरह से सारी चीज़ों को डाउनलोड करना है अपने बिल्स को।
सो फर्स्ट ऑफ ऑल साथियों स्टार्ट करते हैं जियो के साथ। जियो का आपको कैसे निकालना है, तो सबसे पहले आपको अपने गूगल पे चले जाना है, गूगल सर्च इंजन में वहाँ पे टाइप कर देना Jio prepaid login. Jio prepaid login करते ही सबसे पहला जो ऑप्शन आएगा उसके ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। सर्च करने के बाद आपके सामने इस तरह का खुल के आ जाएगा पेज। सबसे पहली जो वेबसाइट है लॉगिन वाली, जियो प्रीपेड लॉगिन लिखने के सर्च करने के बाद जैसी आएगी उसके ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद आपके सामने welcome to जियो का एक पेज खुलेगा। Welcome to जियो के पेज के बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर आपको देखने को मिलेगा। मोबाइल नंबर टाइप करके जनरेट ओटीपी करके, जनरेट करने के बाद आपकी जो ओटीपी आएगी मोबाइल नंबर पर उसको आप डाल दीजिएगा और एंटर कर दीजिएगा।
Then उसके साथ उसके बाद आपके सामने मेन पेज खुल के आ जाएगा, जहाँ पे आपका नंबर आपने किस फ़ोन में लास्ट यूज़ किया था वो सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। Then साथियों उसके बाद आपको क्या करना है, आपके सामने नीचे आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन दिखेगा रिचार्ज का, माई स्टेटमेंट का। आपको माई स्टेटमेंट का जो ये ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही साथियों आपको इस तरह का पेज देखने को मिलेगा, जहां पे आप देख सकते हैं कब से लेके कब तक का आपको जो है अपना बिल चाहिए वो यहाँ पे लिखा हुआ है। मैक्सिमम साथियों आप एक महीने का एक बार में निकाल सकते हैं। वैसे आप पिछले 180 दिन यानी कि 6 महीने तक का कभी-कभी निकाल सकते हैं, लेकिन डाउनलोड आप एक महीने का ही कर सकते हैं। तो आपका जो भी जिस दिन भी इंटरव्यू है, मान लीजिए जिस दिन भी आपका ग्राउंड ऑडिशन है, उससे मैं आपको बोलूँगा कि एक महीने पहले तक का डाउनलोड करके ले जाइएगा और उसके बाद यहाँ डाउनलोड स्टेटमेंट पर क्लिक कर दिएगा और आपका बिल पूरा निकल के आ जाएगा, जिसकी आप फिर फोटोकॉपी निकलवा लीजिएगा ओरिजिनल की। तो साथियों ये था जियो का। अब बात करते हैं वी की।
सो, साथियों अब बात कर लेते हैं कि आपको वोडाफोन आइडिया यानी कि वी का किस तरह से बिल डाउनलोड करना होगा। तो डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेनी होगी प्ले स्टोर से वी की एप्लीकेशन, ऑफिशियल एप्लीकेशन डाउनलोड करके आप इसके ऊपर ओपन करेंगे और आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। सेंड ओटीपी पे क्लिक करके ओटीपी डाल के आपको अंदर एप्लीकेशन में आ जाना है। एंटर हो जाने के बाद आपको यहाँ पर my account का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। My account पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा recharge history and prepaid bills. इसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे। Recharge history and prepaid bill के बाद साथियों यहाँ पे आपको प्रीपेड बिल अपना डाउनलोड करने के लिए आपको अपना पहले ईमेल एड्रेस डाल देना होगा, क्योंकि आपके ईमेल एड्रेस पे ही वो सेंड कर दिया जाएगा। एंटर यहाँ पे अपना ईमेल कर देंगे, जो भी आपकी ईमेल आईडी जिस पे भी आप अपना ये बिल जो है आप रिसीव करना चाहते हैं। उसके बाद आप अपना ईमेल डाल के रजिस्टर माई ईमेल के ऊपर क्लिक कर देंगे और ओटीपी आएगी आपके ईमेल के ऊपर, उसको एक बार वेरीफाई करा लेंगे। Then आपकी ओटीपी जो है वेरीफाई कर दी जाएगी और देख सकते हैं your request for email ID update has been received and will be proceed within thirty minutes. यानी कि जैसे ही आपका ईमेल अपडेट होगा, आपका जो भी बिल है वो आपके डायरेक्ट ईमेल के ऊपर, आईडी के ऊपर भेज दिया जाएगा। वहाँ पे आप डाउनलोड कर ले सकते हो। तो साथियों ये है आपका वोडाफोन और आइडिया का बिल को निकालने का सही तरीका। आगे बात करते हैं,
बात कर लेते हैं आपको एयरटेल का किस तरह से डाउनलोड करना है। तो सबसे पहले अपने फ़ोन में एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा प्ले स्टोर से। डाउनलोड करने के बाद उसके ऊपर अपना फ़ोन नंबर और ओटीपी से जनरेट करके लॉगिन कर लीजिएगा। लॉगिन करने के बाद आपके सामने ये पेज इस तरह से खुल के आ जाएगा मैनेज का, और यहाँ पे आपको देख सकते हो व्यू डिटेल्स, व्यू डिटेल्स या फिर रिचार्ज का यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो माई सर्विसेज, ये यहाँ पे आपका रेड कलर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। माई सर्विसेज के ऊपर क्लिक करते ही आपके सामने एक इस तरह का पेज खुलेगा। यहाँ पे आपको बाय डेटा के ऊपर क्लिक कर देना है।
बाय डेटा के ऊपर करने के बाद आपको यहाँ पे देख सकते हो रिचार्ज का बाय डेटा का ऑप्शन देखने को मिलेगा। उसके ऊपर क्लिक करोगे और नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन जैसी करोगे आपके सामने इस तरह का ये पेज देखने को मिलेगा जहाँ पे recharge, top up data, post upgrade to postpaid, ये सारी चीज़ें भी हैं। यहाँ पे आपको ये ट्रांजैक्शन का जो ऑप्शन है यहाँ पे आप देख सकते हो ट्रांजैक्शन का, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। ट्रांजैक्शन के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करोगे उसके बाद आपके सामने ये ट्रांजैक्शन हिस्ट्री खुल के आ जाएगी। इसके ऊपर जो भी आपने लास्ट रिचार्ज कराया, जैसे मान लीजिए यहाँ 9 जनवरी 2023 को है, इसके ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। इसके ऊपर क्लिक करते ही ये सामने ये रिचार्ज देखने को मिलेगा जो कि 9 जनवरी को हुआ था। डाउनलोड रिसिप्ट का यहाँ पे ऑप्शन देखने को आपको यहाँ पे मिलेगा। इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करोगे आपकी जो पीडीएफ है वो डाउनलोड होके सेव हो जाएगी आपके फाइल मैनेजर में। आप यहाँ पे खोलोगे तो ये आपका पूरा एयरटेल का जो भी प्रीपेड का बिल है ये आपका डाउनलोड यहाँ पे हो चुका है और इसको ही आपको निकलवा के ले जाना है। सो फाइनली आपको बीएसएनएल का डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले अपने फ़ोन में डाउनलोड करनी होगी my BSNL application. My BSNL application download करने के बाद आपको ओपन के ऊपर क्लिक कर दोगे। उसके बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, इसके ऊपर आप एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक कर दोगे। एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक करते ही या तो आप अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से पहले ही लॉगिन कर सकते हो या स्किप लॉगिन करके आप बाद में भी कर सकते हो। स्किप लॉगिन करने के बाद आपको साथियों यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा अकाउंट्स का। यहाँ पे आप देख सकते हो ये ऑप्शन ये देखने को मिलेगा आपको अकाउंट्स का। इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अकाउंट्स के ऊपर क्लिक कर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि नो अकाउंट्स करंटली रजिस्टर्ड, क्योंकि हमने अभी तक लॉगिन नहीं किया था। तो आपको यहाँ पे अपना ऐड अकाउंट के ऊपर क्लिक कर दोगे। ऐड अकाउंट पे क्लिक करते ही आपको सबसे पहले जो ये ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे कई सारे ऑप्शन आएंगे। सबसे पहले आपको क्लिक करते ही लैंडलाइन भारत फाइबर के ऊपर क्लिक कर देना है ताकि आप अपना जो फ़ोन का बिल निकाल सको। ये वाला ऑप्शन ही यहाँ पे चूज़ करिएगा। उसके बाद एसटीडी कोड डाल दीजिएगा, अपना फ़ोन नंबर डाल के सबमिट कर दीजिएगा और यहाँ पे आपका ऐड हो जाएगा ये अकाउंट। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपका सारी चीज़ें जो भी आपका अकाउंट है वो जुड़ जाएगा। यहाँ पे मैनेज का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। मैनेज के ऊपर क्लिक करते ही आपको अपना व्यू डिटेल बिल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसके ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। इसके ऊपर क्लिक करते ही सामने एक इस तरह का पेज खुल के आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो एक पीडीएफ का ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। पीडीएफ के ऑप्शन के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और डाउनलोड होके आपकी पीडीएफ आ जाएगी। साथियों ये था पूरा प्रोसेस बीएसएनएल का डाउनलोड करने का।
तो साथियों ये था आपका फ़ोन के बिल को डाउनलोड करने का एकदम कंप्लीट और करेक्ट प्रोसेस। अब फाइनल बात कर लेते हैं आपकी एक जनरल क्वेरी जो निकल के आ रही थी कि आप ये मुझसे पूछ रहे थे कि phone bill जो है वो किसके नाम पर होना चाहिए। तो साथियों मेरा ओपिनियन यहाँ पे ये रहेगा कि आपका जो बिल होता है वो जनरली अगर आप बात करें रजिस्ट्रेशन की टाइम की, तो रजिस्ट्रेशन आप ना केवल अपने मोबाइल नंबर से या जो आपके नाम पर रजिस्टर्ड है ना केवल उससे, बल्कि अपने फैमिली मेम्बर के नाम पर जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उससे भी आप रजिस्ट्रेशन करते हैं। और क्योंकि जब आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आप अपनी ही डिटेल्स डालते हैं, जैसे अपनी एज कैटेगरी डालते हैं, अपना ही ऑक्यूपेशन डालते हैं, अपनी क्वालिफिकेशन डालते हैं, सारी चीज़ें आप अपनी ही डालते हैं। लेकिन जब आपको ग्राउंड ऑडिशन का कॉल आता है तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो आपके नंबर पर ही आ जाए। कई बार क्या होता है वो आपके मोबाइल का जो अपने फैमिली मेम्बर्स हैं उनके नंबर पे भी आ जाता है। तो मेरा मानना यही है कि साथियों, आपके जो फैमिली मेम्बर्स के नाम पर भी अगर आपका ground auddition का कॉल आया है तो आप उनका सिम का या उनके फ़ोन का बिल भी निकलवा के ले जा सकते हैं, वो भी एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। और मैंने आपको बताया कि क्यों कर लिया जाएगा, क्योंकि आपने अपनी डिटेल रजिस्ट्रेशन के टाइम पे सारी उसमें वो डाली होती हैं। तो इस बात को केबीसी की टीम भी अच्छी तरह से समझ सकती है कि ना केवल ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपके मोबाइल के पर जो रजिस्टर्ड आपका नंबर था उसी पे कॉल आए ground auddition पे, आपके घर वालों के नाम पर भी आ सकती है। तो मेरा मानना ये है कि आपका जो ये ground auddition के ऊपर जो फ़ोन का बिल है, अगर घर वालों के नाम पर भी है तो वो भी एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। लेकिन एक बात का ध्यान रख लीजिएगा कि जो जिस भी सिम के ऊपर आपको कॉल आया था उसको अपने साथ ले जाना मत भूलिएगा, अलॉन्ग विद मोबाइल फ़ोन का बिल और अदर डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ। साथियों, बाकी अगर आप का मेन फिर भी नहीं मानता है तो आप भले ही चाहे अपना नंबर को पोर्ट करा करके अपने नाम पर जो बिल लेके जा सकते हैं, लेकिन मेरा मानना यही है कि ये एक्सेप्ट कर लिया जाएगा, 99% या 100% आप कह सकते हैं कर लिया ही जाएगा। तो फिलहाल साथियों, I hope आपकी जो सारे कोई डाउट्स हैं वो क्लियर हो गए होंगे। फिलहाल वीडियो में इतना ही, देखने के बाद धन्यवाद, थैंक यू सो मच.